नमस्कार दोस्तों, Shree Knitting में आपका स्वागत है। दोस्तों देखिए, आज ये डबल कलर का पैटर्न बनाएँगे हम। बहुत ही सुंदर पैटर्न है, बहुत ही इजी है बनाना। इस वाले पैटर्न को आप बच्चों के कपड़ों में, ladies cardigan में, किसी में भी बना सकते हैं और बहुत सुंदर लगता है। जिग जैक वाला पैटर्न है और किसी भी टू कलर का कॉम्बिनेशन करके बना सकते हैं। मैंने ये येलो और ब्लैक बनाया है, आप चाहे तो रेड और वाइट या फिर ग्रीन वाइट वगैरह कुछ भी बना सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए हमें इसमें फंदे डालने हैं, फोर के मल्टीप्लाई और वन फंदा एक्स्ट्रा, चार चार के जोड़ करके एक फंदा ज़्यादा डाल लें। और ये फोर रो का ही पैटर्न है, मैंने ये टू कलर बनाए हैं तो एट रो को दोबारा बार बार रिपीट करी है। आप चाहे तो इसको मल्टी कलर में भी बना सकते हैं। बस इसमें हमें हर फोर रो के बाद कलर चेंज करता जा, करते जाना है जब हम मल्टी कलर का बनाएँगे। और यहाँ हमने टू कलर ही लिए हैं तो इसी तरीके से फोर रो मैंने येलो कलर से बनाई है और फोर रो ये ब्लैक कलर से। तो आइए मैं आपको बताती हूँ आपको ये कैसे बनाना है, स्टार्टिंग से ही बताती हूँ, तो आप लास्ट तक बने रहे इस वीडियो में। यहाँ देखिए मैंने फंदे डाल लिए हैं, ये हैं ट्वेंटी सिक्स फंदे, फोर के मल्टीप्लाई ट्वेंटी फोर और टू फंदे एक्स्ट्रा, और टू रो मैंने बॉर्डर की बना ली। अब हम पैटर्न बनाना स्टार्ट करेंगे। स्टार्टिंग में जब हम पैटर्न बनाएँगे तो सबसे शुरू में बॉर्डर के बाद हम टू रो सिंपल बनाएँगे, सीधी और उल्टी। जब हम यहाँ पे देखिए डिजाइन शुरू करेंगे ना, तो यहाँ पे हमें सबसे पहले दो, एक सीधी और एक उल्टी सिलाई बनानी है, आगे नहीं बनानी, सिर्फ स्टार्टिंग में बनानी है। तो जो हमारा बेस कलर है उसी से ही। तो यहाँ मैं बना लेती हूँ सबसे पहले ये सीधी सिलाई। यहाँ देखिए टू रो मैंने बना लिया है सीधी और उल्टी। अब हम यहाँ पे सेकंड कलर ऐड करेंगे, जो भी आपका सेकंड कलर है। मैं यहाँ पे वाइट कलर लगाऊंगी ग्रीन के साथ, उसमें मैंने येलो और ब्लैक लगाया है, आप जो भी पसंद है कलर वो लगा सकते हैं। तो कलर हमारा ऐड हो गया। अब फर्स्ट फंदा हम सेकंड कलर से बनाएंगे, मतलब कि वाइट कलर से, जो हमारा सेकंड कलर है, इस तरीके से। अब तीन फंदे हम स्लिप करेंगे, एक, दो और एक, तीन, इस तरीके से। और फिर एक फंदा बनाएंगे सेकंड कलर से, फिर से ऐसे ही करेंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो और एक, तीन, और एक फंदा सीधा बनाएंगे। जो ये फंदा हम सीधा बनाएंगे इसको थोड़ा हमें लूज करके बनाना है, वरना तो ये खिंच जाएगा, हमारा पैटर्न जो है वो खिंच जाएगा। तो फर्स्ट रो हमें पूरी ऐसे ही बनानी है, तीन फंदे स्लिप करने हैं और एक फंदा बनाना है।
और ये लास्ट वाला फंदा सीधा बना लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से आ जाएगी फ़र्स्ट रो। तो फ़र्स्ट रो बन गई है, अब second row wrong side. Second row में देखिए, पहला फंदा उल्टा बनाएँगे जो बनाया हुआ, एक फंदा और उल्टा बनाएँगे। दो फंदे बन गए यहाँ पे हमारे, और जो तीन फंदे हमारे ग्रीन कलर के थे मतलब फ़र्स्ट कलर के, इनमें से बीच वाला फंदा हम स्लिप करेंगे। अब तीन फंदे हम व्हाइट बनाएँगे, एक, दो और एक, तीन। यहाँ हमारी पूरी इसी तरीके से बनेगी रो। तीन फंदे हमें सेकंड कलर से बनाने और एक फंदा हमें स्लिप करना। स्लिप हमें जो तीन फंदे हमारे फ़र्स्ट कलर के थे, उसमें से बीच का करना। तो ये इस तरीके से आ जाएगी। तो ये तीन फंदे बन गए और एक फंदा हम उतार लेंगे। तो इसी तरीके से पूरी रो बना लेंगे। यहाँ लास्ट में दो फंदे बच गए तो इन दोनों को बना लेंगे। एक स्टार्टिंग में भी लास्ट और लास्ट में भी दो दो फंदे आ जाएँगे। तो ये हमारी सेकंड रो कंप्लीट होगी। अब थर्ड रो हमें पूरी सीधी बुननी है सेकंड कलर से ही, क्योंकि लास्ट ए, मतलब फोर रो हम एक कलर से बनाएँगे फोर रो दूसरे कलर से। तो जो ये हमारी फ़र्स्ट रो थर्ड रो है इसको सीधा सीधा बना लेंगे सभी फंदे बनाने इसमें। कोई फंदा इसमें स्लिप नहीं करेंगे सभी फंदे बना लेंगे। ये देखिए थर्ड रो हमारी कंप्लीट होगी। अब fourth row wrong side fourth row भी हम पूरी उल्टी बना लेंगे। सेकंड कलर से ही बनानी वाइट कलर से, और पूरी रो उल्टी बुन के कंप्लीट कर लेंगे। फोर्थ रो होगी है कंप्लीट। अब फिफ्थ रो राइट साइड, यहाँ हम फ़र्स्ट कलर यूज़ करेंगे जो हमारा ये ग्रीन कलर है, फ़र्स्ट कलर बेस कलर वो। इसको हमने जैसे सेम रो हमने फ़र्स्ट रो बनाई थी सेम ऐसे ही बनाएँगे। फ़र्स्ट फंदा हम ग्रीन कलर से बनाएँगे मतलब कि बेस कलर से, और तीन फंदे हम स्लिप करेंगे। एक, दो और एक, तीन। फिर एक फंदा बनाएँगे ग्रीन कलर से और फिर तीन फंदे उतार लेंगे। एक, दो, तीन। तो ये फिफ्थ रो हमें सेम ऐसे ही बनानी है, एक फंदा बनाना है और तीन फंदे हमें उतारने हैं।
ये लास्ट का एक फंदा बना लेंगे। तो ये फिफ्थ रो कंप्लीट होगी। अब सिक्स्थ रो ये भी फ़र्स्ट कलर ही यूज़ करेंगे हम। यहाँ पे पहले दो फंदे बना लेंगे उल्टे, एक और एक ये दो। अब एक फंदा उतार लेंगे। अब वही करना हमें, तीन फंदे बनाने हैं और एक फंदा उतारना। एक, दो और एक तीन और एक फंदा उतार लेंगे। यहाँ देखिए तीन फंदे हमारे ग्रीन हो जाएँगे और एक वाइट। वाइट ये जो तीन पहले वाइट थे ना, इनमें से बीच वाला आएगा जो हम स्लिप करेंगे वो वाला। तो फिर ऐसे ही करेंगे, तीन फंदे बना लेंगे और एक फंदा उतार लेंगे। सेम ऐसे ही बनानी है सिक्स रो हमें। लास्ट में दो फंदे बच गए, इनको बना लेंगे। तो ये देखिए सिक्स रो हमारी कंप्लीट होगी। अब seventh row right side. Seventh row में हम सभी फंदे सीधे सीधे बुन लेंगे फ़र्स्ट कलर से ही, क्योंकि पहली फोर रो हमारी वाइट कलर से बनी है और दूसरी फोर रो हम ग्रीन कलर से बनाएँगे जो कि हमारा बेस कलर है। तो ये पूरी रो हम सीधी सीधी बुन के कंप्लीट कर लेंगे। इसमें हमें कोई भी फंदा ना तो छोड़ना है और ना ही स्लिप करना है, बस हम इस सबको बुन के तैयार कर लेंगे। सेवन्थ रो भी हमारी बन के कंप्लीट होगी। अब एट्थ रो लास्ट रो है ये इस पैटर्न की, और इसको पूरा उल्टा बुन के कर लेंगे कंप्लीट। सभी फंदे इसमें उल्टे उल्टे बुन लेंगे। तो लास्ट रो भी हमारी बन के कंप्लीट होगी और ये देखिए हमारा पैटर्न बन के आ गया, इस तरीके से आ जाएगा। और फोर रो फिर हम दोबारा जो वाइट कलर है हमारा सेकंड कलर उससे बनाते जाएँगे। और अगर आपको मल्टी कलर में ये बनाना तो ये फोर रो ही बार बार रिपीट करनी है। वैसे तो ये फोर रो का ही है पैटर्न, लेकिन मैंने जैसा टू कलर में बनाया तो एट रो मैंने बार बार रिपीट करी, एक बार वाइट कलर की और एक बार ग्रीन कलर की। तो आप किसी भी तरीके से बना सकते हैं और मल्टी कलर में भी ये बहुत सुंदर बनता है। तो इसी तरीके से रिपीट करके बार बार फोर रो आप इस तरीके से ये बना सकते हैं। देखिए कितना सुंदर लगता है। तो हमारा ये पैटर्न कंप्लीट हो गया। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो बस और कमेंट करें, सब्सक्राइब करें कि आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं एक और नई अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।